सभी को नमस्कार। मैं आज कान की जितनी भी जो समस्याएं हैं, चाहे कान दर्द हो रहा हो, कान बहता हो, चाहे कान के अंदर पीप हो गई हो, चाहे कान के अंदर पर्दा जो है वो फट गया हो या पर्दे के अंदर छेद हो गया हो, इन सारी समस्याओं को जड़ मूल से समाप्त करने के लिए, खत्म करने के लिए घरेलू आपके घर के अंदर एक लगभग सारी दवाइयां विद्यमान है, उसका उपयोग कर आप दक्ष, एकदम जबरदस्त विद्वान कान रोग विशेषज्ञ बन सकते हैं। इतनी बेहतरीन जानकारी बताने वाला हूं। ये सारे नुस्खे घरेलू बहुत ही आसान, अगर आप इसमें दक्षता हासिल कर लेते हो और परिणाम शुदा है तो आप मान के चलिए आप लोगों की भलाई कर सकते हो। कान की कोई भी विकृति हो उसका समाधान आप स्वयं कर सकते हो। इतना बेहतरीन है ये नुस्खा। ऐसी ही नित्य नई बेहतरीन जानकारी के लिए इस YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कर आप हमारे फैमिलियर बन जाइए। जो आप ये नुस्खे सारे उपयोग कर रहे हो इसके लिए विशेष आप एक ध्यान रखना, इसके अंदर जो जितनी भी सामग्री आप काम में ले रहे हो वो सौ परसेंट शुद्ध होनी चाहिए, तो आपको सौ परसेंट रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा, ये आप मान के चलना। दुनिया भर के वेदाचार्य इन नुस्खों का आज भी उपयोग कर रहे हैं और सौ परसेंट परिणाम पा रहे हैं। मैंने स्वयं ने सैकड़ों लोगों को ये नुस्खे देकर उनको लाभ प्राप्त करवाया है, उनके कानों की समस्याएं जड़ मूल से नष्ट करवाई है। इतने बेहतरीन है ये नुस्खे। पच्चीस मिलीलीटर आप सरसों का तेल ले लीजिए, उसके अंदर चार से पांच लहसुन की कली डालकर उसको गर्म करिए हल्की आंच पर। और हल्की आंच पर जैसे गर्म करते हो तो जैसे ही वो लहसुन की कली जो है, लहसुन की कली काली होने पड़ जाती है, जैसे ही काला रंग उसका आता है आप उसको नीचे उतार दीजिए। नीचे उतारने के बाद में जब ठंडा हो जाता है तो एकदम महीन छलनी जो है वो लेकर और कांच की शीशी के अंदर, कांच के पात्र में वो सारा तेल जो है उसमें छान कर डाल दो। दो दो बूंद दिन की एक बार में ही काम में लेनी है और तीन से चार दिन के अंदर आपके कान की दुनिया भर की जो विकृतियां हैं, चाहे कान में पीप आ रही हो, मवाद आ रहा हो, या कान के अंदर आपकी फुंसी हो गई हो, या कान के अंदर बहरापन शुरू हो गया हो, इन सब के लिए रामबाण काम करता है। कान का दर्द कितना ही पेचीदा हो चुका हो, कोई दवाइयों से ठीक नहीं हो रहा, आपको केवल तीन से चार दिन में ही रिजल्ट मिल जाएगा। और अगर समस्या ज़्यादा पुरानी है तो थोड़े दिन और चला लीजिए, लेकिन दिन में एक बार ही उपयोग करना, केवल दो बूंदों का। जब आप इसको कान में डालते हो तो एक विशेष बात ध्यान रखना कि किसी वो चम्मच वगैरह ले लो आप या छोटा कोई पात्र ले लो, उसके अंदर वापस गुनगुना करके गुनगुना ही तेल में, तेल जो है वो कान में डालना है, ये विशेष ध्यान रखना है, आपको सौ परसेंट रिजल्ट मिलके ही रहेगा। कानों के अंदर आपके साई साई की आवाज़ आ रही है, कानों के अंदर जबरदस्त झंझनाहट हो रही है, कानों के अंदर किसी भी प्रकार की आवाज़ अगर आ रही है, तब आप क्या करिए, एक चम्मच सौंठ ले लीजिए, पच्चीस ग्राम की मात्रा में आप गुड़ ले लीजिए और एक चम्मच देसी गाय का बिलोना किया हुआ जो घी है वो काम में लेना आपको। इन सबको बेहतरीन मिलाकर और इनको गर्म कर दीजिए और गर्म करने के बाद बढ़िया मिक्स हो जाता है बेहतरीन। आप इसका उपयोग भूखे पेट करना है, चाहे किसी भी समय करो, लेकिन भूखे पेट करना है। कितनी ही आपकी ये पुरानी विकृति है अगर कानों में आवाज आने की, वो इससे आप, इस नुस्खे से आपको सौ परसेंट निजात मिल जाती है कुछ ही दिनों के अंदर। अगर आपके कान का पर्दा फट गया हो या पर्दे के अंदर छेद हो गया हो, आपने बहुत सा उपचार लिया, ठीक नहीं हो रहा है, आप केवल ये नुस्खा कर लीजिए, आपको सौ परसेंट रिजल्ट मिल जाएगा। लेकिन ये ध्यान रखें कि बिलोना किया हुआ देसी घी गाय का हो वो ही काम में लोगे जब ही रिजल्ट मिलेगा, अन्यथा नहीं मिलेगा, डब्बा बंद से नहीं मिलेगा।
बिलोना किया हुआ देसी घी अगर आपको मिल जाता है, नहीं है तो व्यवस्था करिए, अगर आपको ये समाधान चाहिए तो वो ले लीजिए और उसको किसी कांच के पात्र में रख दीजिए, लंबे समय तक खराब नहीं होगा। और उसकी दो बूंदें जब आपको उपयोग करनी है किसी पात्र में डालकर, या ड्रॉपर ले लो आप, ड्रॉपर को लिया और ड्रॉपर में वो घी भर दिया, उसके बाद में एक कटोरी पानी ले लो, आधा कटोरी गर्म किया, उस पानी के अंदर इस जो आपका ड्रॉपर है उसको रख दीजिए, तो वो पानी जो घी है वो तरल हो जाएगा एकदम और हल्का सा गुनगुना हो जाएगा। तो रात्रि को सोते समय या दिन को दो बार भी कर सकते हो, तीन बार भी कर सकते हो, अगर आपकी व्याधि ज़्यादा है तो आप वो लेके दो बूंद दोनों, दो दो बूंद दोनों नथुनों में डालनी है और नीचे तकिया नहीं लगाना है, ये जो ठुड्डी है ये ऊपर कर देनी है और स्वतः उसको सरकने दे घी को। आपको हवा से अंदर जोरदार सांस के से खींचना नहीं है, उसको स्वतः सरकने दे। ये आप करते हैं और आधा घंटा तक आप उसके बाद में कुछ खान पान ना करें। पाँच मिनट के लिए अगर आप ऐसे सो जाओगे तो वो आपका सारा का सारा घी है वो अंदर पहुंच जाएगा। और मैं आपको कह रहा हूँ कि आपका कान का जो पर्दा फटा हुआ है या पर्दे के अंदर छेद हो गया हो, उसकी परिपूर्ति कर देता है ये नुस्खा। और कई सैकड़ों रोगियों ने इससे लाभ प्राप्त किया है। जो एलोपैथ से ठीक नहीं हुए वो इस नुस्खे से ठीक हो गए। आपका कान कितना ही तेज बह रहा हो, बहुत पुराना हो गया हो, बहुत से ट्रीटमेंट आपने ले लिया हो, बहता कान रुक नहीं रहा है और जबरदस्त बदबू आ रही हो, मैं आपको रामबाण नुस्खा बता रहा हूँ। साठ ग्राम सरसों का तेल ले लीजिए, उसको गर्म करिए। जब वो बेहतरीन गर्म हो जाता है उस दौरान उसके अंदर चार ग्राम मोम डाल दीजिए। जब मोम पूर्णतः पिघल जाता है, एकदम बेहतरीन तौर पर पिघल जाता है, उसके बाद में उसको नीचे उतार दीजिए आप। नीचे उतारने के बाद में उस गरम गरम तेल के अंदर ही आठ ग्राम की मात्रा में जो फिटकरी का पाउडर है वो इसमें आप मिक्स कर लीजिए। और जब पूर्णतः ठंडा हो जाता है उसके बाद एकदम महीन छलनी से आप इसको छान लीजिए, किसी कांच के पात्र में डाल दीजिए और रख दीजिए। दो दो बूंद दिन में सुबह और शाम आपको कान के अंदर डालना है। कितना ही पुराना कान बह रहा है, वो खूब दवाएं ले ली हो, ठीक नहीं हुआ हो, लेकिन ये उस नुस्खा है जो सौ परसेंट रिजल्ट दे देगा और बहता कान आपका है वो एकदम रुक जाएगा। वैसे रिजल्ट तो आपको पाँच सात दिन के अंदर ही मिलना शुरू हो जाएगा, आपको सौ परसेंट विश्वास हो जाएगा, लेकिन आपकी व्याधि कितनी पुरानी है, कितनी गंभीर है, उसके हिसाब से आप लंबे समय तक भी इसका उपयोग करते हो, कोई दुष्प्रभाव नहीं है। और समस्या खत्म होने के पाँच सात दिन बाद तक इसको आप ले लीजिए, वापस आपकी ये समस्या उत्पन्न नहीं होगी। इतना बेहतरीन रिजल्ट है इसके। कच्चा जो प्याज होता है हरा वाला, उसको आप ले लीजिए, उसका रस निकाल दीजिए और उसको हल्का सा गुनगुना गर्म कर दीजिए रस को। और गुनगुना आप, मेरा जब भी आप कान का कोई भी कैसा भी तेल काम में ले रहे हो तो हल्का सा गुनगुना करते हैं, आपके कान को सुहाता, बहुत ज़्यादा तीव्र गर्म, बहुत ज़्यादा गर्म तेल काम में नहीं लेना है, केवल गुनगुना तेल ही काम में लेना है। वो ले लीजिए और दो बूंद आप कान के अंदर डाल दीजिए। कैसा भी आपका कान दर्द पुराना अगर समस्या है, गंभीर से गंभीर समस्या हो रखी है कान के दर्द की, वो कान का दर्द मिटाने के लिए ये प्याज का जो रस है वो जबरदस्त बेहतरीन रिजल्ट देता है, करके देख लीजिए। ऐसे कान के दुनिया भर के नुस्खे हैं। एक आपको मैं जबरदस्त नुस्खा बता रहा हूँ जो मल्टीपर्पज काम करता है, वो ये है कि आप भारतीय की जो देसी गाय है, उस गाय का जो उसके पेट में बछड़ा बछड़ी नहीं होना चाहिए, गाभिन नहीं होनी चाहिए, उस गाय का आप गौमूत्र ले लीजिए, ये ताज़ा चाहिए एकदम, ये ध्यान रखना आपको। और वो गौमूत्र लिया और आप सूती का कपड़ा ले लीजिए, उसको आठ तय बना दीजिए, आठ बार फोल्ड कर दीजिए। फिर उस गौमूत्र को उस सूती कपड़े से जो आठ लेयर बना रखी है उससे छान लीजिए और वो छना हुआ गौमूत्र है वो दो बूंद केवल आप कानों में डाल दीजिए। आपके कान की समस्त प्रकार की विकृतियां हैं, सब बीमारियों में ये बेहतरीन काम करता है। हर एक बीमारी के लिए ये मल्टीपर्पज के रूप में काम करता है, उपयोग करने की आवश्यकता है, लेकिन इसमें ताजा गौमूत्र ही चाहिए। आपको इतने सारे अलग अलग नुस्खे बताए हैं, तो उसमें बताने का तात्पर्य यह है कि अगर मान लो कभी कभी एक नुस्खे से आपको रिजल्ट कम मिलता है तो दूसरा नुस्खा आप जो जिसके लिए है वो काम में ले लीजिए। सारे नुस्खे बेहतरीन है, बहुत अच्छे परिणाम है, लेकिन मान लो अगर व्याधि पुरानी है, पता नहीं किस कारण से उस समस्या की उत्पत्ति हुई है, तो अगर एक नुस्खा अगर रिजल्ट कम दे रहा है तो दूसरा आपको और बेहतरीन रिजल्ट दे देगा। कोई भी नुस्खा आप काम में ले लीजिए, आपको परिणाम मिलेंगे मिलेंगे, रिजल्ट मिलेंगे मिलेंगे। आप अगर ये सारे नुस्खे बेहतरीन तौर पर उपयोग करने लग जाते हो तो आपकी खुद की समस्या तो मिटेगी मिटेगी, लेकिन अगर आप दूसरों का उपचार बताते हो तो आप उनसे भलाई आपको मिलने ही वाली है, वो आपको दुआएं देंगे ही देंगे, क्योंकि इन सारे नुस्खों में जबरदस्त रिजल्ट मिले हुए हैं, मिल रहे हैं और आगे भी मिलेंगे। और ये जब रिजल्ट आपको मिलेंगे तो आपको कान रोग विशेषज्ञ आपके सारे मिलने वाले बोलने लग जाएंगे। आप इनका उपयोग करने के बाद में मान के चलिए कि आप कान रोग विशेषज्ञ बन ही जाओगे। आपने पूरा वीडियो देखा, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। और अगर चाहते हो आप कि देश का भला हो, दुनिया का भला हो और भलाई आपको कमानी है, तो ये ayurveda का प्रचार भी हो जाएगा, देशभक्ति भी हो जाएगी। और आप इस जानकारी को वायरल कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। एक लाइक मेरे लिए।